नमस्कार प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? आशा है आप सभी अपने घर पर सुरक्षित एवं स्वस्थ होंगे तथा इस महामारी कोरोना वायरस से बचने के सभी उपायों को भली भांति अपना रहे होंगे। परंतु इस इन उपायों को अपनाने के साथ साथ हमें अपनी पढ़ाई को भी जारी रखना बहुत ज़रूरी है। तो आइए आज हम अपनी कक्षा दो Hindi विषय का प्रमुख उपकरण दोस्त की मदद पढ़ेंगे। अध्याय आरंभ करने से पूर्व मैं आपको यह बताना चाहती हूँ कि दोस्त दोस्त हमारी ज़िंदगी में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करते हैं। वे हमारा हर परिस्थिति में साथ देते हैं, चाहे दुख हो चाहे सुख हो, परंतु दोस्त हर परिस्थिति में हमारे साथ हैं। सच्चा मित्र वही है जो अपने मित्र की मुसीबत में सहायता करे। हाँ जी, सच्चा मित्र वही माना जाता है जो आपकी दुख में जरूर आपकी सहायता करे, चाहे वह सुख में आपके साथ हो या ना हो, परंतु दुख की परिस्थिति में वह आपके साथ होना चाहिए। सच्चा मित्र वही है और वही सच्ची मित्रता कहलाती है। तो ऐसी ही एक सच्ची मित्रता की कहानी आइए हम अपनी कक्षा दो के पाठ पाँच दोस्त की मदद में पढ़ते हैं। तो आप सभी मेरे साथ इस कहानी को पढ़ेंगे और आप ध्यानपूर्वक सुनेंगे भी। तो चलो शुरू करते हैं। दोस्त की मदद। किसी तालाब में एक कछुआ रहता था। तालाब के पास मांद में रहने वाली एक लोमड़ी से उसकी दोस्ती हो गई थी। अब बच्चों, आपने यहाँ एक नया शब्द देखा, मांद। मांद का क्या अर्थ होता है? मांद का अर्थ होता है गुफा। लोमड़ी कहाँ रहती थी? गुफा में। और उसकी किससे दोस्ती हो गई थी? कछुए से। देखो यहाँ पर ये लोमड़ी है और ये कछुआ है। कछुआ कहाँ रहता है? तालाब में। और लोमड़ी कहाँ रहती है? मांद। मांद का अर्थ क्या हुआ? गुफा। तो उन दोनों में क्या हो गई थी? दोस्ती हो गई थी। अब क्या हुआ? एक दिन वे तालाब के किनारे बैठकर गपशप कर रहे थे। क्या कर रहे थे वो दोनों बैठकर? गपशप। अब गपशप शब्द तो आपने सुना होगा। इसका क्या अर्थ होता है? इसका अर्थ होता है आनंद पूर्वक बातचीत करना। गपशप का अर्थ होता है बातचीत करना। तो कछुआ और लोमड़ी दोनों गपशप कर रहे थे। ये देखिए इस चित्र में लोमड़ी और कछुआ दोनों आपस में क्या कर रहे हैं? खुश होकर बातचीत कर रहे हैं, गपशप कर रहे हैं।
फिर क्या होता है, ये देखिए इस चित्र में जब ये दोनों बातचीत कर रहे हैं तो क्या हुआ, आइए पढ़ते हैं कि एक तेंदुआ वहाँ आया। देखिए यहाँ ये तेंदुआ आ गया है। दोनों अपनी जान बचाकर अपने अपने घर की ओर भागे। कहाँ भागे दोनों? अपने अपनी घर की ओर। लोमड़ी का घर कहाँ था? मांद। मांद का अर्थात गुफा में। और कछुए का घर कहाँ था? तालाब में। तो दोनों अपनी अपनी जान बचाकर घर की ओर भागे। अब लोमड़ी तो सरपट दौड़कर अपनी मांद में पहुँच गई। अब बच्चों, यह एक नया शब्द आया, सरपट। सरपट का क्या अर्थ होता है? तेज, जल्दी से। कैसे पहुँच गई लोमड़ी अपनी गुफा में? मांद में कैसे पहुँच गई? बहुत सरपट, जल्दी से पहुँच गई। ये देखो, इस चित्र में लोमड़ी अपनी गुफा की ओर जा रही है और ये तेंदुआ जो है इन दोनों के पीछे आ रहा है। अब क्या हुआ? अब क्या हुआ? पर कछुआ अपनी धीमी गति के कारण तालाब तक ना पहुँच सका। हम तो सभी जानते हैं, आप सबने खरगोश और कछुए की कहानी भी सुनी होगी कि कछुए जो कछुआ जो होता है उसकी जो गति होती है वो धीमी होती है, वो धीमी गति से चलता है। तो कछुए की गति धीमी होने के कारण वह तालाब तक ना पहुँच सका। तेंदुआ छलांग में, एक छलांग में उसके पास पहुँच गया। देखो जैसे इस चित्र में ये तेंदुआ इस तक पहुँच गया है। कछुए को कहीं छुपने का मौका नहीं मिला। तेंदुए ने कछुए को मुँह में पकड़ा और उसे खाने के लिए एक पेड़ के नीचे चला गया। उसने क्या किया? कछुए को एक छलांग में पकड़ लिया और उसे खाने के लिए एक पेड़ के नीचे चला गया। अब क्या हुआ? क्या होता है? अब इस चित्र में देखो, ये क्या कर रहा है? ये उसको खाने का प्रयत्न कर रहा है। कौन? तेंदुआ। और किसको खाने का प्रयत्न कर रहा है? कछुए को। लेकिन क्या हुआ? लेकिन दांतों और नखूनों का पूरा जोर लगाने पर भी कछुए का सख्त खोल जो है उस पर खरोंच तक नहीं आई। जोर, जोर का अर्थ यहाँ पर क्या है? यहाँ पर अर्थ है जोर का बल लगाने पर भी उसने अपनी पूरी ताकत लगाई, फिर भी वह कछुए के सख्त खोल को खरोंच तक नहीं पाया। ये कछुआ जो होता है उसके ऊपर उसका एक सख्त खोल होता है जो उसकी रक्षा करता है। यहाँ बच्चों आपने एक नया शब्द देखा, खरोंच। खरोंच का अर्थ होता है जब किसी नुकीली चीज का से हम किसी किसी चीज पर प्रहार करते हैं तो उस पर निशान बन जाते हैं, वही क्या कहलाते हैं? खरोंच। तो जब तेंदुआ कछुए को खरोच रहा था तो क्या हो गया था, उस पर निशान बन गए थे, परंतु वह उस खोल को खोल नहीं पाया। अब लोमड़ी अपनी मान से सब देख रही थी। उसने क्या सोचा? उसने कछुए को बचाने की तरकीब सोची। अब उसने बचाने की तरकीब क्यों सोची? उसने बचाने की तरकीब इसलिए सोची क्योंकि लोमड़ी कछुए की बहुत अच्छी मित्र थी। क्योंकि और हम सभी को अपने मित्र की परेशानी में सहायता करनी चाहिए ना। हम्म तो इसीलिए लोमड़ी ने भी अपने मित्र की सहायता करने की तरकीब सोची। अब उसने क्या तरकीब सोची, आइए देखते हैं। देखो, उसने मान से बाहर झांक कर देखा और भोलेपन से बोली, तेंदुए जी तेंदुए जी, कछुए के खोल को आसानी से तोड़ने का मैं आसान तरीका बताती हूँ। आप तो इसे पानी में फेंक दो और थोड़ी देर में पानी से इसका खोल नरम हो जाएगा। चाहो तो आजमा के देख लो। तेंदुए ने कहा, ठीक है, अभी देख लेता हूँ। और यह कहकर उसने कछुए को पानी में फेंक दिया। बस फिर क्या था, गया कछुआ पानी में। कहाँ गया कछुआ? पानी में। अब देखो इस चित्र में लोमड़ी ने क्या तरकीब बताई तेंदुए को कि आप तो इसे कछुए को पानी में फेंक दो जिससे कि इसका खोल नरम हो जाएगा। परंतु उसकी तरकीब क्या थी? उसकी तरकीब ये थी कि अगर तेंदुआ कछुए को पानी में फेंक देगा तो वो तो अपने घर चला जाएगा, फिर तेंदुआ उसे नहीं पकड़ पाएगा। और हम जानते हैं कि जो कछुआ है वो जलीय जीव है, तो वो तालाब में चला जाएगा। तो इस प्रकार से लोमड़ी ने कछुए की जान बचा ली। जैसा कि हम सभी अपने अपने मित्र की उनकी मुसीबत में सहायता करते हैं, इसी प्रकार से सच्ची मित्रता को दिखाते हुए लोमड़ी ने कछुए की सहायता की। तो कैसी लगी कहानी? हम्म, बहुत अच्छी, मुझे भी बहुत अच्छी लगी। तो आइए इस कहानी में आए हुए कुछ कठिन शब्दों को हम पढ़ते हैं। शब्द अर्थ। पहला शब्द है सरपट। तो बच्चों, जैसा कि मैंने आपको कहानी में बताया था कि लोमड़ी अपनी मांद में कैसे पहुंच गई थी? सरपट। सरपट मतलब बहुत जल्दी, बहुत तेज। जल्दी से वो कहाँ पहुंच गई थी? अपनी मांद में पहुंच गई थी। दूसरा शब्द गपशप। हम दोस्त आपस में जब बैठे होते हैं तो क्या करते हैं? गपशप करते हैं। कहानी में गपशप कौन कर रहा था? लोमड़ी और कछुआ। लोमड़ी और कछुआ आपस में गपशप कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे।
तो गपशप का अर्थ क्या होता है? बातचीत करना। तीसरा शब्द, मांद। जैसा कि अभी हमने कहानी में पढ़ा, लोमड़ी सरपट तेज दौड़कर कहाँ चली गई थी अपनी मांद में। मांद के का अर्थ क्या होता है? गुफा। क्या अर्थ होता है मांद का? गुफा। अगला शब्द, ज़ोर। ज़ोर शब्द का प्रयोग हमने कहानी में कहाँ किया? जब तेंदुआ कछुए के खोल को अपने नखूनों के द्वारा ज़ोर से छीलने का प्रयास कर रहा था। तो ज़ोर का, का अर्थ यहाँ पर क्या हुआ? बल लगाकर अपना शरीर का बल लगाकर या ताकत का प्रयोग करके। अगला शब्द खरोंच। और क्या हुआ था? कछुए के खोल पर खरोंच तक नहीं आई। खरोंच का अर्थ क्या हुआ? मैंने जैसा कि आपको अभी कहानी में बताया था कि किसी नुकीली चीज़ से प्रहार करने पर, किसी वस्तु पर या किसी प्राणी पर जब निशान जो लग जाते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं? खरोंच। तो खरोंच का क्या अर्थ हुआ? निशान। तो आप सभी कठिन शब्दों को समझ गए? हम्म बहुत अच्छे। तो बच्चों, अब हम कुछ एक अनेक शब्द पढ़ते हैं। अब ये कौन से शब्द होते हैं? चलिए चलिए देखते हैं हम। एक अनेक, जैसे पहला शब्द हमारा क्या है? पहला शब्द कछुआ। अगर एक कछुआ है तो हम क्या कहेंगे? कछुआ। अगर कछुआ हमारे पास एक से ज़्यादा है, अनेक का अर्थ होता है एक से ज़्यादा। अनेक का क्या अर्थ होता है? एक से ज़्यादा। तो अगर हमें कछुए एक से ज़्यादा हैं तो हम उसको कछुआ नहीं कहेंगे, हम उसको क्या कहेंगे? कछुए। क्या कहेंगे उसको हम? कछुए। अगर हमारे पास एक तेंदुआ है तो क्या कहेंगे हम? तेंदुआ। और एक से अधिक है तो क्या कहेंगे हम? तेंदुए। वेरी गुड। क्या कहेंगे हम? तेंदुए। तो बच्चों, अगर हमारे पास एक रुपया है, अगर हम मम्मी से एक रुपया लेते हैं तो हम क्या कहते हैं? मम्मी एक रुपया दे दो। लेकिन हमें एक से ज़्यादा पैसे चाहिए तो हम क्या बोलते हैं कि दो रुपये दे दो, तीन रुपये दे दो, पाँच रुपये दे दो। तो वो क्या हो गया? एक से ज़्यादा। तो क्या कह देते हैं हम? रुपया। रुप, रुपये। अगर एक कपड़ा है तो क्या कहते हैं हम? कपड़ा। अगर हमें ज़्यादा है तो क्या कहते हैं हम? कपड़े। तो सब समझ गए सारे बच्चे? एक अनेक शब्द। तो आप सभी बच्चे एक अनेक शब्द का अपने घर पर और अधिक प्रयास करेंगे। अगला, अब हम करते हैं पुनरावृत्ति कि आपको कहानी कहाँ तक याद है। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न, कहानी में कौन-कौन मित्र थे? सोचिए, कहानी में कौन-कौन मित्र थे? हम्म, बहुत अच्छे। कहानी में लोमड़ी और कछुआ जो थे बहुत अच्छे मित्र थे।
अगला प्रश्न, कछुए की जान किसने बचाई थी? सोचिए। हम्म बताइए। बहुत बढ़िया। कछुए की जान लोमड़ी ने बचाई थी। लोमड़ी कौन थी? लोमड़ी कछुए की दोस्त थी, सच्ची मित्र थी और उसने कछुए की जान बचाई थी। अगला प्रश्न, लोमड़ी ने कछुए की जान किससे बचाई थी? लोमड़ी ने कछुए की जान किससे बचाई थी? लोमड़ी ने कछुए की जान बताइए किससे बचाई थी? हम्म बहुत अच्छा। लोमड़ी ने तेंदुए से कछुए की जान बचाई थी। जैसा कि अभी हमने कहानी में पढ़ा था कि जब वो दोनों लोमड़ी और कछुए बात कर रहे थे तो कौन आ गया था? तेंदुआ आ गया था। तो लोमड़ी तो बहुत तेज चल के अपने बाँध में चली गई थी, परंतु कछुआ अपनी धीमी गति के कारण जा नहीं पाया था, जिससे कि उसकी जान तेंदुए के हाथ में फंस गई थी। तो फिर लोमड़ी ने क्या किया था? तरकीब सोची थी कछुए की जान बचाने की और तेंदुए को बोला कि आप इसको पानी में फेंक दीजिए तो इसका खोल नरम हो जाएगा और जैसे ही खोल नरम हो जाएगा आप इसे खा लीजिएगा। जैसे ही तेंदुए ने कछुए को तालाब में फेंका तो क्या हो गया? उसकी जान बच गई। तो लोमड़ी ने बड़ी ही चालाकी से और बुद्धिमान, बुद्धिमत्ता से अपने दोस्त कछुए की जान बचाई थी। चलो बच्चों, अब हम आगे देखते हैं, बूझो तो जाने। अच्छा बताइए, ये कौन है? ये कौन सा जानवर है? सभी बच्चे बताएँगे। हम्म आपने इसे देखा होगा, अपने आसपास भी कहीं आप घूमने जाते हैं, आपने जब भी देखा होगा। यह बहुत तेज दौड़ता है। हम्म आपने टीवी में है, पिक्चर में इसको देखा होगा। कौन सा जानवर है ये? हम्म बहुत अच्छे, घोड़ा। अगला, बूझो तो जाने। हम्म ये कौन है? अभी ये हमारी कहानी का एक पात्र है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। सोचिए सोचिए कौन है? हम्म यह छलांग लगाकर चलता है और कहानी में भी अपना शिकार इसने छलांग लगाकर ही पकड़ा था। कौन है ये? कौन है ये? हम्म बहुत अच्छे, ये है तेंदुआ। कौन है ये? तेंदुआ। अगला, अगला बताएँ। हम्म ये कौन है? ये भी हमारी कहानी का बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है।
ये है और ये कैसी होती है? बहुत चतुर होती है। तो हमारी कहानी में सबसे चतुर प्राणी कौन है? कौन है? बताइए। बहुत बढ़िया। हमारी कहानी में सबसे चतुर है लोमड़ी। और लोमड़ी किसकी दोस्त थी? कछुए की। और उसने अपनी बुद्धिमत्ता से और अपनी चतुराई से कछुए की जान बचाई थी। अगला। बूझो तो जाने ये कौन है? ये हमारी कहानी का, ये भी हमारी कहानी का बहुत महत्वपूर्ण पात्र है। और ये कैसे चलता है? बहुत धीरे धीरे चलता है। कैसे चलता है? बहुत धीरे धीरे चलता है। कौन है ये? हम्म ये है कछुआ। तो बच्चों, आप सभी समझ गए कछुआ कैसा दिखाई देता है, लोमड़ी कैसी दिखाई देती है, तेंदुआ कैसा दिखता है। तो आप सभी ने आज इस कहानी को पढ़ा और इन पात्रों को जाना और इनकी विशेषताओं के बारे में भी हमने जाना। जैसे कछुआ धीरे धीरे चलता है, ये कछुए की विशेषता है। और अगला, लोमड़ी क्या होती है? लोमड़ी बहुत चतुर होती है, यह लोमड़ी की विशेषता होती है। तीसरा जानवर कौन था हमारा? तेंदुआ। तेंदुए की क्या विशेषता है? कि ये छलांग लगाकर चलता है। कैसे चलता है तेंदुआ? छलांग लगाकर चलता है। तो बच्चों, ये थी हमारी सच्ची मित्रता और सच्चे दोस्त की कहानी। तो आइए यहाँ पर मैं आपको सच्ची मित्रता का एक और बहुत महत्वपूर्ण और प्रसिद्ध उदाहरण देती हूँ। एक सच्चा दोस्त वह है जो उस समय आपका साथ देता है जब आपके साथ कोई नहीं होता है। तो बच्चों, आप अपने जीवन में उसी को अपना मित्र समझिए जो आपका साथ उस समय दे जब आपके साथ कोई खड़ा नहीं होता है, अर्थात आपके दुख में आपका साथ दे। एक बार आपके सुख में वह आपका साथ दे या ना दे, परंतु आपके दुख में वह सदैव आपके पास खड़ा हो, आपके पास हो, वही आपका सच्चा दोस्त है। जैसे कि श्री कृष्ण ने अपने घनिष्ठ मित्र सुदामा की मदद करी थी, वो भी उनकी मदद मांगे बिना। उन्होंने श्री कृष्ण ने सुदामा की मदद करी थी और ये बहुत ही घनिष्ठ मित्र थे। इनकी मित्रता बहुत ही प्रसिद्ध है, बहुत जानी जाती है। यही यही है हमारे सच्चे दोस्त और ऐसी सच्ची मित्रता आज हमने अपनी कहानी में पढ़ी, लोमड़ी और कछुए की।
लोमड़ी ने भी अपने दोस्त कछुए की जान बचाकर अपनी सच्ची मित्रता का प्रदर्शन किया था। तो बच्चों, अपने जीवन में सच्चे मित्र बनाते रहिए और उनका साथ देते रहिए। बच्चों, इस कहानी में हम एक और बात पढ़ते हैं कि हमें अपने पशु एवं पक्षियों को प्यार करना चाहिए, उनकी रक्षा करनी चाहिए। जो लोग उनको हानि पहुँचा रहे हैं, जो लोग उन्हें नुकसान पहुँचा रहे हैं, उन्हें रोकना चाहिए और हमें खुद स्वयं उनकी रक्षा करने के प्रयत्न करने चाहिए और उन्हें प्यार करना चाहिए, उन्हें नुकसान नहीं देना चाहिए। तो बच्चों, आज हमने अपने कक्षा दो का पाठ पाँच दोस्त की मदद पढ़ा। आशा है आप सभी को समझ आया। तो इस समय आप अपने घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए एवं पढ़ते रहिए और अच्छी मित्रता करते रहिए। धन्यवाद।